सूडान में जारी हिंसा के बीच भारत के तमाम वो लोग जो वहां पे पिछले पंद्रह दिनों से फंसे हुए थे, उनको वापस अपने देश में लाने का सिलसिला भारत सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा लगातार जारी है। गोरखपुर और आसपास के सैकड़ों लोगों को अब तक लाया जा चुका है और लगातार गाड़ियां लेकर के इन लोगों को इनके घर तक पहुंचा रही हैं। पिछला अगर कहें तो पंद्रह दिन इन लोगों के जीवन का सबसे भयानक दिन था, क्योंकि सूडान में जो हिंसा हो रही है उसको इन्होंने देखा है, भुगता है और किस तरह से इस हिंसा के बीच भारत सरकार के जो अधिकारी थे वो मददगार के रूप में सामने आए और पूरा जो वाकया है, कितना वहाँ पे अभी संघर्ष चल रहा है और क्या-क्या इन्होंने देखा, इन्हीं से जानते हैं। तमाम लोग जो अपने वतन अब वापस आ चुके हैं। सर नाम बताइए और कहाँ के रहने वाले हैं आप?
जी, मैं भूपेंद्र कुमार सिंह हूँ और मैं यहीं गोरखपुर खोराबार से हूँ। और हमने सूडान में क्या हुआ कि चारों तरफ बमबारी हो रही है, गोलीबारी हो रही है, गन पॉइंट्स पे लोगों को लूटा जा रहा है। हाँ, indians को या फॉरेनर्स को ज़्यादा परेशान नहीं किया जा रहा था, लेकिन जो भी रिसोर्सेज थे, जैसे मनी हमारे पास है या मोबाइल्स है या जो भी इलेक्ट्रॉनिक सोर्सेज है, जो मतलब कॉस्टली आइटम्स है, उनको वो लोग लेके चले जाते थे। जैसे जिसके पास कार्स थी तो उसकी कार की चाबी मांग लिया और लेके चले गए। हमारे पास जो पैसे थे, लोकल हो या डॉलर्स हो या इंडियन करेंसी हो, सारे पैसे वो लोग ले लेते थे। मोबाइल्स वगैरह है तो वो ले लिए। जैसे हमारे एक कलीग का मोबाइल उन्होंने गन पॉइंट पे छीन लिया और हमारा वाटर टैंक था उसको उन्होंने गन गन से जो है, बुलेट से जो है वो कर दिया, डैमेज कर दिया, जिससे कि वाटर की सप्लाई रुक जाए। बट अच्छी बात ये थी कि हमारे पास छः सात तो वाटर टैंक है, जिससे कि हमें सप्लाई कंटिन्यूस मिलती रही।
ये कब से शुरू हुआ था और आप कब गए थे यहाँ, कितने साल से वहाँ सूडान में थे?
मैं वहाँ दो हज़ार सत्रह से हूँ और ये इस साल 2023 में 15 अप्रैल से शुरू हुआ, शनिवार दिन था, शनिवार को मॉर्निंग में। और फर्स्ट अटेम्प्ट जो है आरएसएफ के द्वारा जो है एयरपोर्ट पे किया गया, जिसमें सऊदी के एक विमान को भी जला दिया गया। और उसके बाद जो वहाँ पे डीजल सॉरी पेट्रोल टैंक्स जो होते हैं उसको उन्होंने उसमें विस्फोट करा दिया, जिससे कि पूरा एयरपोर्ट जो है वो हो गया। उसके बाद खार्तूम पार्ट टू, जिसमें हमारी एम्बेसी और ये सब आती है, एम्बेसी पे भी हमारे कई राउंड जो है गोलियाँ चली हैं, जिसमें कि वहाँ भी बहुत सारे जो नुकसान हैं हुए हैं। और उसके बाद जो है एम्बेसी सामने आई, फिर भारत सरकार आई और हमारे इवैक्यूएशन का प्लान बना। फिर लोगों का डेटा कलेक्ट करना शुरू हुआ कि कितने लोग ऑलमोस्ट हमारे सूडान में हैं, तो ऑलमोस्ट तीन हज़ार three thousand plus Indian citizen जो है सूडान में हैं। उसके बाद जो है अब प्रॉब्लम ये आ रही थी कि how to evacuate this people, क्योंकि सभी लोग स्कैटर्ड रूप में हैं और कुछ लोग वार जोन में हैं जहाँ पे ज़्यादा ही प्रॉब्लम है, तो कैसे उनको निकाला जाए। उसके बाद एम्बेसी ने, इंडियन गवर्नमेंट ने प्लान किया, प्लस सऊदी गवर्नमेंट से बात हुई। उसके बाद इवैक्यूएशन का प्लान एग्जीक्यूट किया गया। उसमें हम लोगों को पोर्ट सूडान से सॉरी खार्तूम से या काफूर या बहरी जो भी कैपिटल है सूडान का, वहाँ से हमको निकाल के पोर्ट सूडान लाया गया। पोर्ट सूडान से नेवी ने I N S समद्या उसके थ्रू तीन सौ लोगों का करीब करीब काफिला होता था, उसको निकाला। और उसके बाद एयरफोर्स की जो है I N S air force की जो है सी वन थ्री ज़ीरो जी, उस विमान से हम लोगों को इवैक्यूएट करके और jeddah लाया गया। jeddah में इंडियन गवर्नमेंट और सऊदी गवर्नमेंट के कोऑर्डिनेशन से बहुत ही अच्छी फैसिलिटी थी, हम लोगों को बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट मिला। लेटर ऑन फिर वहाँ से ग्लोब सी सेवेंटीन सी सेवेंटीन से हमको jeddah से मुंबई लाया गया। मुंबई जब हम लोग लैंड किए हैं उसके बाद हमारे यूपी गवर्नमेंट का हेल्प डेस्क लगा हुआ था, हम लोग वहाँ पे जाके कांटेक्ट किए। फिर से वहाँ पे मिस्टर मनोज जी मिले और दिल्ली से मिस्टर नीरज जी और मिस्टर आशीष कुमार जी, ये लोगों का सपोर्ट था जो कंटिन्यूस हमसे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर रहे थे। और वहाँ से हमको यूपी भवन गेस्ट हाउस ले जाया गया, प्रॉपर हमको अरेंजमेंट मिला, बहुत ही अच्छी फैसिलिटी मिली और हम लोगों का बहुत ही ध्यान रखा गया। वहाँ से वोल्वो बस रिजर्व करके उस रिजर्व बस से हमको लखनऊ लाया गया और लखनऊ से फिर हमको अपने यूपी स्टेट परिवहन की बस से हमको यहाँ लाया गया है, हमारे गोरखपुर तक लाया गया। और बाकी लोग जो देवरिया ऑनवर्ड्स है सबका जो है लिस्ट बना था तो लोग जाएंगे।
आप इंडियन थे इसलिए वहाँ पे आपको आ, सुविधाएं मिली, वहाँ पे आपको किसी तरह की तकलीफ नहीं हुई। दूसरे देशों के जो लोग फंसे हैं, वहाँ के जो लोग हैं, वो कितनी तकलीफ और कितनी समस्याएं भुगत रहे हैं वहाँ?
देखिए, एज ए इंडियन हम लोगों को जो सहूलियतें मिली, दूसरे देश के लोगों के साथ थोड़ी प्रॉब्लम तो ज़्यादा हो रही है। और दूसरा मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि जब हमारा फ्लीट खार्तूम से पोर्ट सूडान के लिए जा रहा था तो wherever army or this check post are available they stop to us. लेकिन वहाँ पे क्या हो रहा था, जैसे हमारी फ्लीट को देखते थे आगे हमारा जो है इंडियन तिरंगा लगा हुआ था और हमारी बस ट्रांसपेरेंट थी, नो ब्लैक मिरर। तो हमारा क्या हो रहा था कि जैसे उनको देखते थे तो बोलते थे हिंदी नफर फद्दल फद्दल गो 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 तवाली, means you are the Indian and सलाम अलैकुम मीन्स नमस्कार और फद्दल मीन्स वेलकम है आपका, आप पोर्ट सूडान के लिए जाओ। हमको कहीं कोई जो है सिर्फ इंडिया के नाम पे किसी आर्मी ने, किसी आरएसएफ ने हमारी फ्लीट को कहीं नहीं रोका। बाकी लोगों का हमने देखा, जैसे कि हम जिस चेक पोस्ट पे रुके थे तो हमारी गाड़ी से आगे एक गाड़ी थी जिसमें कुछ अब चाइनीज़ थे, ताइवानीज थे, I don't know, मतलब लेकिन फेस उनका चाइनीज़ की तरह था, तो उनके बैग्स और वो सब निकाल के कम्प्लीटली उसको चेक किया जा रहा था। लेकिन हमारे साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ, हम लोग गाड़ी से बाहर भी नहीं निकले, सीधा पोर्ट सूडान ही गए। तो इसलिए हमसे ज़्यादा बाकी देश के लोगों को तकलीफ तो हो रही है।
मोदी जी का चेहरा अब विश्वस्तरीय हो गया, बड़े नेता वो बन गए हैं, दुनिया के तमाम देश अब उनसे जो है किसी चीज़ पे मशवरा लेते हैं। तो आपको लगता है कि ये जो चेहरा बड़ा बना उसकी वजह से आपको इतनी तकलीफ नहीं हुई और मोदी जी की वजह से भारतीयों को एक सम्मान मिला वहाँ पे?
बिल्कुल, मैं ये कहना चाहूँगा, और मैं क्या मेरे सारे मित्र हम लोग पूरे रास्ते ये बातें करते हुए आए हैं, और हमारे माननीय मोदी जी का चेहरा विश्व स्तर पर बड़ा ही नहीं, एक दिन देखिएगा हमारे माननीय मोदी जी हमारे देश को रियल में विश्व गुरु बना के ही मानेंगे। और जब हमारी फ्लीट चल रही थी या हम jeddah में थे, jeddah में जो भी हमको ट्रीटमेंट मिला तो हमने हमारा जो सीना बोलते हैं ना कि मोदी जी का छप्पन इंच का, हमारा भी छप्पन इंच का हो गया, वो सिर्फ मोदी जी के कारण हुआ, जो सम्मान मिला। आपको मैं एक छोटी सी बात कहना चाहूँगा, जो सूडानीज पीपुल, जो लोग हमारे साथ काम करते हैं, हमारे कॉन्टेक्ट में, what they saying, Bhupendra, my name is Bhupendra और मैं एक फार्मा कंपनी में वहाँ पे क्यूए मैनेजर हूँ। उनका कहना क्या है, भूपेंद्र हमको भी एक मोदी चाहिए, हमें एक मोदी जी दे दो, हमको एक मोदी जी दे दो जिससे हमारे देश का भला हो जाए। तो आज सूडान की स्थिति ये है कि उनको भी एक मोदी जी चाहिए। तो हम गर्व से कह सकते हैं कि हमारे मोदी जी ने जो विश्व स्तरीय नाम किया है हमारे देश का, सुपर्ब सैल्यूट टू him.
सर, आप आ, क्या करने गए थे, क्या सपना था वहां पे जो काम कर रहे थे परिवार चलाने का, और अब कितना आपका जो सपना है वो टूटा है क्योंकि अब काम नहीं है, वापस घर आ गए अब?
हम लोग गए थे कि भाई कुछ परिवार को खर्चा चल जाए, अपने बाल बच्चों को पढ़ाई लिखाई हो जाए और अपने कुछ घर द्वार ठीक ठाक हो जाए। वहाँ जाने के बाद हम लोग छः महीने हमको हुए आए हुए, छः महीने सूडान में था। उसके बाद वहाँ से लफड़ा हो गया, दंगा फसाद हो गया। इसके बाद हम लोग को india वापस आना पड़ रहा है और बाद में बहुत तरह की तकलीफ़ें वहाँ हम लोग को झेलनी पड़ी। रूम के दस दस किलोमीटर को तोप का गोला गिरा, पूरी बिल्डिंगें हिल गई थी। उस दिन से इंडियन वहाँ से निकलने की सोच रहे थे, कैसे यहाँ से निकला जाए। बाद में हमारे कंपनी के मैनेजर बोले, कंपनी रहे या ना रहे, इंडियन को यहाँ से निकलना एकदम ज़रूरी है। चार बजे शाम को प्लान हुआ कि सात बजे यहाँ से निकलेगी बस। बस के इंतज़ार में हम लोग पूरी रात जगे रह गए। खार्तूम से बस आने ही नहीं देते थे हम लोगों के पास। पचास जगह चेक पोस्ट पर रोकते रोकते चार बजे भोर में, चार बजे भोर में गाड़ी हम लोगों के पास आई और वहाँ से हम लोग फोर्ट सूडान के लिए निकले। उसके बाद हम लोग फोर्ट सूडान गए, वहाँ व्यवस्था थी रहने की एक स्कूल में, वहाँ के मेजरमेंट स्क्रैप वाले थे, वही सबको इंडियन को रखे और खाना पानी हम लोग को दिलाए और हम लोग कार्गो प्लेन से jeddah हम लोग आए। उसके बाद वहाँ से हम लोग india jeddah से यहाँ आ गए हम लोग। बाद में स्थिति अभी वहाँ अभी ना वहाँ बहुत ज़्यादा दंगा होने लगा है। इसके वजह
वहाँ पे लोग कितने परेशान हैं, आप जहाँ रहते थे वो इलाका कितना इसमें आ, उस इलाके लोग कितने पीड़ित हैं, क्या दिक्कतें अभी वहाँ झेल रहे हैं लोग?
वहाँ के लोग बहुत परेशान हो गए थे। अब वहाँ के लोग लूट मार हो गया है। हमारे कंपनी को पचास परसेंट लूट लिए हैं, ताला तोड़, हर चीज़ का ताला तोड़ के लूट लिए गए काले वाले। कोई वहाँ खाने की व्यवस्था उनके पास नहीं है, न रहने की व्यवस्था है, सारे सामान वहाँ से लूट के लेके चले गए।
सूडान से लौटे हर एक भारतीय की अलग कहानी है। ये वो बस है उत्तर प्रदेश परिवहन की, जिसके जरिए उन तमाम भारतीयों को रेस्क्यू करके लाया जा रहा है, उनके गांव तक पहुंचाया जा रहा है। और पिछले पाँच दिनों से लगातार इस तरह की बसें गोरखपुर और आसपास के जिलों में पहुंच रही हैं। सबसे अधिक जो पीड़ित और परेशान सूडान में है भारतीय, वो गोरखपुर, देवरिया, कुशीनगर और सिद्धार्थनगर के हैं। और ये जो बसें हैं, इन बसों में लोग जब पहुंच रहे हैं तो एक चैन की जो सांस होती है वो ले रहे हैं, क्योंकि पिछले अगर हम पंद्रह तारीख से लेकर के आज तक की बात करें तो ये जो पंद्रह सोलह दिन थे, ये इनके जीवन के सबसे कठिन दिन थे। और यही कारण है कि अब जब अपने वतन आ गए हैं तो हर कोई अब ये आ, मना रहा है, ऊपर वाले से कामना कर रहा है कि दोबारा ऐसी भयावह स्थिति में उन्हें न जाना पड़े। कहाँ के रहने वाले हैं आप?
मैं फाजिल नगर का रहने वाला हूँ।
क्या क्या झेला वहाँ पे आपने और किस तरह से समस्याएं वहाँ पे बढ़ती गई, आप लोगों के साथ किस तरह का व्यवहार वहाँ पे किया गया?
ये सब शुरू हुआ पंद्रह तारीख से।
हाँ।
उसके बाद से ये हमेशा कभी इधर गोली चल रहा है, कभी उधर बम गिर रहा है, कभी उधर गोली। हम लोग के रूम के अगल बगल गोलियाँ चलती थी, बम गिरते थे। और खाने के लिए दुकान सब बाहर बंद था, राशन नहीं मिल रहा था। जो राशन था उसी राशन में हम लोग कभी दो रोटी, कभी थोड़ी सी चावल ऐसे खा खा करके टाइम निकाले। उसके बाद से हम लोग तेईस तारीख को वहाँ से निकल गए। जब पता चला कि मोदी जी हम लोग को निकाल रहे हैं बाहर, तो उसके बाद हम लोग निकल गए।
अच्छा, काम क्या करते थे? सैलरी जो मिलती थी वो पूरी मिल गई है कि फंसी हुई है? अब आगे क्या करने का प्लान है?
सैलरी अभी नहीं मिला है, लेकिन मिल जाएगा, वो मिल जाएगा। जब
घर से क्या सोच करके आप गए थे कि सूडान में जा रहे हैं, काम करने जा रहे हैं, क्या सपना लेके?
हाँ, घर से सोच के तो यही गए थे कि बढ़िया से काम करेंगे, अपना दो पैसा कमाएंगे, घर भेजेंगे, घर का भी खर्च चलेगा। अब वो भी बंद हो गया, अब नहीं चल रहा है।
जीवन कितना कठिन हो गया था उस बीच पंद्रह तारीख से लेकर?
लग रहा था पंद्रह तारीख के बाद कि हम लोग घर पे पहुंच ही नहीं पाएंगे, इधर मर जाएंगे। लेकिन जब सरकार ने काम किया और निकालना चालू किया, उसके बाद से हम लोग को लगा कि हाँ, अब अपने देश चले जाएंगे हम लोग।
सर, आप कहाँ के रहने वाले हैं, किस जिले से आप आए?
मैं गोरखपुर से हूँ, चौरी चौरा।
गोरखपुर से। अच्छा, कितना भयावह रहा वो पूरा समय, कैसे आपने काटा, कितनी मुश्किलों से काटा उसको?
बहुत मुश्किलें तो बहुत थी, मुश्किलें तो बहुत था। यही था कि हम वापस नहीं जा पाएंगे हम लोग, पर किसी तरह से निकले तो निकल ही गए।
यहाँ से जाने के लिए भी आपने तमाम व्यवस्थाएं की होंगी, घर का या ज़मीन कुछ ऐसा हटाया होगा तब जाके आप गए होंगे। कितना मुश्किल से जाने का मौका मिला था और कितनी समस्याएं बढ़ गई?
बहुत समस्या बढ़ गई अभी तो।
दो हज़ार उन्नीस से गया था मैं।
परिवार की ज़िम्मेदारी पूरी हो गई आपकी?
पूरी है।
सर, आप कहाँ के रहने वाले हैं?
बाट पर नहीं
देवरिया के रहने वाले हैं। देवरिया के काफ़ी संख्या में लोग वहाँ पे फंसे हुए थे। किस काम के लिए आप गए थे और अब जब वहाँ से वापस चले आए हैं तो जो आपने कर्ज लेकर के वहाँ पे जाने का प्लान किया था वो सब पूरा हो गया है कि अब आगे ज़िंदगी?
हम लोग कर्ज लेके नहीं गए थे ठीक ना।
अच्छा,
यहीं गए फिर आ गए वापस बहुत बढ़िया। हाँ।
सरकार का कैसा सहयोग रहा?
सरकार का बहुत बढ़िया है सबको।
ये तमाम लोग जो अभी बस में बैठे हुए हैं ये सूडान के उस इलाके में थे जहां पे सबसे अधिक हिंसा हो रही थी। चाचा, आप कहाँ किस क्षेत्र के हैं? खड़े हो जाइए आप। देवरिया से आप हैं। कब आप निकले थे देवरिया से? आप कितने साल पहले गए थे?
दो हज़ार सत्रह का
सत्रह से। क्या काम करते थे आप?
भट्टी पर फर्निश में।
फर्निश में। तो क्या क्या झेला वहां पे आप?
वहाँ पर तो यही जाला कि बम गोली डेली चल रहा था, कैसो अपना जान लेकर के भागो इंडिया।
खाना पीना मिल जा रहा था सबको?
वही जब पूरा दुकान बंद था तो कहाँ से कंपनी लाएगी खाना चावल। डेली गोली बारूद चल ही रहा था। हाँ, वो तो बुझाए कि मारा लोग कि बिल्डिंग ढह जाएगा तो हम लोग निकल करके सब आदमी बाहर भागा।
रात में रुकने की व्यवस्था और जिस तरह के मौसम थे, हालात जो थे, वो कितने खतरनाक थे, कितना एक मन में डर था कि अब हम पहुंच पाएंगे या नहीं पहुंच पाएंगे?
रात में वहाँ इतना बमबारी और गोलीबारी हो रही थी कि सबके मन में ये खौफ बना हुआ था कि ज़िंदगी बचेगी कि नहीं बचेगी। डेली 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 वहाँ लूट मार करने के लिए आते थे सब। मोबाइल और पैसे गन पॉइंट पे छीन ले जाते थे। हाँ, सबके सबके मन में यही खौफ रहता था कि कब कब इंडिया इंडिया वापस चले जाएं।
आप लोगों के साथ भी मारपीट किया, मोबाइल छीन लिया, सब कर लिया?
हाँ, हम लोग के पच्चीस तीस आदमी थे जिसके रूम में घुसकर गन पॉइंट पे मोबाइल और पैसे छीन ले गए और जितने आठ दस कार थे सब गन पॉइंट पे उठा ले गए सब और ऑफिस का तिजोरी खोलकर जो भी पैसे थे सारे उठा ले गए सब।
विरोध करने वालों पे मारपीट भी करते थे?
हाँ, विरोध करने वाले जो भी विरोध करता था उनको गन पॉइंट दिखा के डरा धमका के उनके पैसे और मोबाइल छीन लेते थे। हाँ, यही सबके मन में खौफ बना रहता था और सभी मोदी जी से गुहार लगाए कि हमको सकुशल इंडिया पहुंचाया जाए। सब
इंडियन होने का कितना फायदा मिला वहां पे?
इंडियन होने का बहुत फ़ायदा मिला। हाँ, मोदी सरकार ने ये ये अपना मिशन कावेरी चलाकर और सभी इंडियन को सकुशल सकुशल सूडान से jeddah पहुंचाकर फिर jeddah से अपने इंडिया सकुशल पहुँचाए। इसमें यो, योगी सरकार और मोदी सरकार का बहुत बहुत धन्यवाद।
आप सर कहाँ के रहने वाले हैं?
यूपी गोरखपुर में।
गोरखपुर के रहने वाले हैं। क्या काम करते थे वहाँ पे और कितनी तकलीफों से वहाँ से बच के आ पाए?
मैं वहाँ पर लैब केमिस्ट था फर्नेस डिपार्टमेंट में। वहाँ तकलीफ़ें जब से ये शुरू हुआ पंद्रह तारीख, पंद्रह अप्रैल से, तब से हम लोग बहुत मतलब मुसीबत से झेल रहे थे। ये नहीं हो रहा था कि अब हम लोगों का ज़िंदगी बचेगी। हम लोग कंपनी पर तो नहीं बम गिराया गया, लेकिन तो आजू बाजू में चारों तरह से बंद बंदूक से और तोपों से मतलब बमबारी हो रही थी। तो इसके वजह से हम लोग मतलब अपने कंपनी वालों से, मैनेजमेंट से कहा गया, मैनेजमेंट मतलब अपना पर्सनल मतलब कंपनी के थ्रू बस बुक किए, बस बुक कर कर के और <clears throat> हम लोगों को पोर्ट सूडान लाए। वहाँ से हम लोगों को आर्मी वालों ने और इंडियन एम्बेसी ने वहाँ से हम लोगों को jeddah लाए। उन लोगों को धन्यवाद है, बहुत बहुत शुक्रिया है। <clears throat> हम लोग मतलब अपने वतन सेफ्टी से मतलब पहुँच गए। अपने सरकार को मैं धन्यवाद दूँगा, योगी जी मोदी जी जी को, कि हम लोग मतलब अच्छी तरह से अपने वतन वापस आ गए।
पूर्वांचल के इन तमाम लोगों को उनके घर तक पहुंचाने की जिम्मेदारी गोरखपुर में आपदा प्रबंधन विभाग कर रहा है और लगातार जो बसें आ रही है उन बसों के यात्रियों को किस तरह से उनके गांव तक पहुंचाया जा रहा है, क्या कहानियां निकल के आ रही हैं। गौतम जी हमारे साथ हैं जो इस पूरे टीम को यहाँ पे लीड कर रहे हैं। गौतम जी, पिछले छः सात दिनों से हम देख रहे हैं लगातार बसों से लोग आ रहे हैं, सैकड़ों की संख्या में लोग पहुंच चुके हैं। क्या भयावह स्थिति आप इनसे जब बात करते हैं तो महसूस होती है और वतन वापसी पे कितना इनको सुकून मिल रहा है?
देखिए, अभी जो पिछले तीन चार दिनों से जो सभी साथी जो सूडान से वापस आए हैं, उन सबके मन में एक ही बात है कि उनका एक पुनर्जन्म हो गया, क्योंकि जिस तरीके से वो अपनी बातों को यहाँ पे बता रहे हैं, उससे लगता है कि वहाँ पर जो हमारे सामने है उससे भी कहीं ज़्यादा भयावह सिचुएशन वहाँ पर है। और ऐसी भयावह सिचुएशन में आज वो हमारे बीच वापस आ रहे हैं और जिस प्रकार से सभी लोग हर स्तर पे उनका सहयोग कर रहे हैं, इससे वो कहीं ना कहीं बहुत ही उत्साहित भी हैं और एक पॉजिटिव मैसेज भी है कि हमारे साथ हमारी पूरी टीम खड़ी हुई है, हमारे हमारा नेशन हमारे साथ है। और उसका जब यहाँ पे जब ये लोग गोरखपुर पहुँचते हैं तो यहाँ बेसिकली गोरखपुर, सिद्धार्थनगर, महाराजगंज, देवरिया और अन्य जनपदों की जो लोकल इधर के नियर बाई के जनपद हैं, बलिया तक के लोग यहाँ पर आए हैं। और यहाँ से हम लोग कोशिश ये करते हैं कि इनको स्प्लिट कर दिया जाता है, जैसा कि शासनादेश है, शासन का निर्देश है कि इन्हें व्हीकल्स प्रोवाइड किए जाएं, इनके घर तक इनको छोड़ने की व्यवस्था की जाए। तो उसके लिहाज से हम लोग यहाँ से गाड़ियाँ उपलब्ध करा रहे हैं, जिससे कि कम जल्द से जल्द ये लोग अपने घरों को पहुँचें। और जब ये अपने घर जाते हैं तो मैं इन सभी लोग से यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि जब आप घर जाइए तो एक फ़ोटोग्राफ ज़रूर हमें अपना शेयर करिए परिवार के साथ। तो वो जो चेहरे पे सुकून दीपक जी रहता है, वो उससे और कार्य करने का उत्साह मिलता है और लगता है कि हाँ कुछ पॉजिटिव हम काम कर रहे हैं।
भारत सरकार के सहयोग से ये तमाम लोग आ रहे हैं, जो इन्होंने अपनी आप बीती आपको बताई है, भारतीय होने का इन्हें कितना फायदा मिला और दूसरे लोग जो वहाँ फंसे हैं वहाँ पे अभी भी क्या स्थिति आपके हिसाब से है?
देखिए, जो वहाँ की क्या स्थिति, वहाँ जो लोग फंसे हुए हैं उस पर तो बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन भारतीय होने का जो इन्हें सम्मान प्राप्त हुआ है वहाँ पर, और जिस तरीके से इंडियन गवर्नमेंट ने और स्टेट गवर्नमेंट ने इन्हें हेल्प प्रदान हेल्प दिया है, उससे ये पूरी तरीके से मतलब आश्वस्त हैं और एक कॉन्फिडेंस इनके अंदर बिल्ड हुआ है। कई साथी कहते हैं कि जिस तरीके से माननीय मुख्यमंत्री जी और माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में इस तरह का ये मिशन कावेरी पूरा चलाया जा रहा है, ये एक तरीके से इन लोगों को ये सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहा है कि अगर कोई भी भारतीय कहीं पर भी किसी भी विश्व के किसी भी कोने में है तो वो अपने आप को इनसिक्योर्ड ना फील करे, वो सिक्योर्ड है और उसके साथ पूरा नेशन खड़ा हुआ है। और ये जज्बा लोगों को अंदर से प्रोत्साहित कर रहा है कि आगे और बढ़ कर के कार्य करें।
बिल्कुल, तो operation kaveri का सबसे बड़ा असर अगर कहें तो पूर्वांचल के उन सैकड़ों लोगों के जीवन पे पड़ा है जो यह मान चुके थे कि अब वापस सूडान से अपने वतन नहीं जा पाएंगे, क्योंकि जिस तरह की हिंसा, जिस तरह की घटनाएं वहां पे हो रही हैं, लगातार बमबाजी वहां पे हो रही है, लगातार वहां पे लोगों को निशाना बनाया जा रहा है। इन लोगों ने जीने की आस छोड़ दी थी, लेकिन भारत सरकार ने जिस तरह इन तमाम भारतीयों को वापस लाने के लिए operation kaveri की शुरुआत की, उसकी वजह से सैकड़ों की संख्या में लोग अपने घरों को पहुंच चुके हैं और सीधे तौर पे मानते हैं कि भारत के प्रधानमंत्री और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की बदौलत आज अपने घरों को पहुंचे हैं, क्योंकि इनके जैसे अभी भी दूसरे देशों के हजारों लोग वहां फंसे हैं जिन्हें पूछने वाला कोई नहीं है, लेकिन भारतीय होने का इन्हें सबसे बड़ा लाभ मिला है और वहां से ससम्मान इन्हें इनके वतन लाया जा रहा है।